नालागड के जड़ीवाला गाउं में छोटे साहिब जादे वेलफेर सोसाइटी जड़ीवाला द्वारा एक मुफ्त विशाल हेल्थ चेकप कैम्प का एक माह पहले आयोजन किया गया था जिसका बुधवार को समापन हुआ जिसमें तहसिलदार नालागड रिशब शर्मा ने शिर्कत की इस कैम्प में SG हेल्थ केर द्वारा ग्रामीनो का एक्क्यू प्रेशर थेरेपी से इलाज किया जा रहा था वहीं अधिक जानकारी देते हुए फिजियो थेरेपिस्ट ने बताया कि एक माह से वह इस गाउं में लोगों का इलाज फिजियो थेरेपी के जरिये से कर रहे हैं उन्होंने बताया कि एक दिन में 25 से 30 लोग कैम्प में अपना चकप करवाने आते थे ग्रामीनों में एक खास डिस्क प्रॉब्लिम, स्वाइकल वगुटनों के दर्द की जादा समस्या देखने को मिली जिनका इलाज पूरे एक माह से फिजियो थेरेपी के जरिये किया जा रहा था वहीं तहसिलदार नालागर रिशब शर्मा ने छोटे साहिबजादे वेलफियर सोसाइटी जडिवाला को एक मुफ्त कैम्प को करवाने के लिए शुबकामनाय दी वहीं उन्होंने कहा कि इस कैम्प में लोगों ने बढ़ चड़ कर भाग लिया और अपनी समस्याओं का इलाज करवाया है और वहाँ आशा करते हैं कि इस प्रकार के कैम्प दूर दराज ग्रामीन छेत्रों में भी लगवाए जाएंगे कि इसनल री यह वह जातर लोग आई वह जातर डिस्क रवाहिकल करके लोगों को यह कैसे रिकला स्टोल की प्रोडम घप्या रही है जातर जो प्रोलम है वह खाने प्या फीने करके यह लोगों को लोग है जो यहां लोग आए वो जातर डिस्कोर स्रवाइकल के ही आए जो हमारा ट्रीटमेंट हम उसमें की ब्रेश्र पॉइंट दबा के लोगों के लाज करते हैं जिसे लोग यह जो ट्रीटमेंट थोड़ा लंब होता है जिस तरह एक मिना पतर दिनी समय लगतार ट्रीटमेंट ले मतलब 25 पेसेंट जो है वो राइगलर आए जैसे मतलब पूरे एक महीने में कम से कंपचास से अफ़ी पेसेंट का हुआ है मैं सबसे पहले बदाए देना चाहूंगा चोटे साइब जैदा वेलफिर सूसाइटी जिड़ी वाला को चिनों ने जो है इसले एक महीने से यहां हाउंप करेंदा जो चेक्प प्री खालन कुछन किया आज समा प्रस्वारों में यहां आने का मौकर मिला तो मैं देखने को मिला की काँ काफी लोग जो है जैसे जोने बताया कि एक्वफ्रेशर है सर्वाइकल है या किसी तरह का चेकप है पीपी चेकप है उस तरह की सभी जो है नॉर्मल हेल्थ चेक अप है उसकी सुविदा यहां पर इनको फ्री ऑफ पोस्ट दिल जा रही है तो मैं आशा करता हूँ यह जो इनका कैम्प है यह और तुसरे जो दुर्द गराज की विलेज हुआ पर भी लगेगा और इसी तरह ही आगे बढ़ते हैं इस मेटर पे म करता है